बहती गंगा में हाथ धोना का सही अर्थ है। तो बहती गंगा में हाथ धोना का सही अर्थ है चातुर्य वृत्ति से काम निकालना, अपना काम निकालना, पुण्य का कार्य करना या फिर अवसर का लाभ उठाना। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा अवसर का लाभ उठाना। बहती गंगा में हाथ धोना का दोस्तों अर्थ हो जाएगा अवसर का लाभ उठाना। दोस्तों ये अवसर का लाभ ही आपको उठाना है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग में गलत है? दोस्तों अब पटवारी लेखपाल का एग्जाम है, ग्रेजुएशन लेवल का दोस्तों एग्जाम है, तो इस तरह के प्रश्न दोस्तों वहां पर बन सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों लुटिया पहला ऑप्शन है, लुटिया डूबना यानी कि सारा काम चौपट होना, तो ऑप्शन आपको ध्यान से पढ़ना है। सब्ज बाग दिखलाना, हरा भरा करना, मुट्ठी गर्म करना यानी कि रिश्वत देना, ये तो ठीक है। माई का लाल यानी कि कहते हैं ना कि माई का लाल साहसी व्यक्ति, तो ये भी सही है। लुटिया डूबना यानी कि सारा काम चौपट होना, ये भी सही है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, सब्ज बाग दिखाना का दोस्तों अर्थ होता है यानी कि लालच देखकर बहकाना, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, उपत्यका का अर्थ दोस्तों आपको यहाँ पर बताना है, उपत्यका का अर्थ। तो इस तरह के प्रश्न दोस्तों आ सकते हैं एग्जाम में, तो यहाँ पर आपको बताना है उपत्यका का क्या अर्थ होगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा पर्वत के पास की भूमि को कहते हैं उपत्यका। बोले तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर, उपत्यका यानी कि पर्वत के पास की भूमि। और पर्वत शिखर पर स्थित भूमि दोस्तों उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं अधिपत्यका। तो ये भी आपको याद रखना, अधिपत्यका यानी कि पर्वत शिखर पर स्थित भूमि दोस्तों उसे कहेंगे अधिपत्यका। और यहाँ पर है उपत्यका, पर्वत के पास की भूमि। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, प्रागैतिहासिक का अर्थ है। दोस्तों इस तरह के प्रश्न भी आ सकते हैं, प्रागैतिहासिक का अर्थ। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों यहाँ पर हमारा लिखित इतिहास के बाद का या पहले का। तो इन्हीं में से इन्हीं दो ऑप्शन दोस्तों टक्कर है। तो प्रागैतिहासिक का अर्थ हो जाएगा लिखित इतिहास के पहले का। बोले तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, डी फॉर देहरादून इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, लिखित इतिहास के पहले का होगा प्रागैतिहासिक का अर्थ। अगला प्रश्न है दोस्तों, उपसर्ग और प्रत्यय हमारे सिलेबस में साफ साफ दिया हुआ है। तो यहां पर आपको बताना है एक से अधिक उपसर्गों से बना शब्द कौन सा है, आलोचना, समालोचना, सहकारी या सहोदर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों समालोचना। अब दोस्तों इसका आपको दोस्तों पहले उपसर्ग दोस्तों इसमें आपको पहचानना है, इसको दोस्तों तोड़ेंगे हम, सम धन आ धन लोचन, सम धन लोचन धन आ। अब दोस्तों देखिए एक उपसर्ग सम हो गया, आ लोचन आ, अंत में भी दोस्तों आ है और बीच में भी दोस्तों आ है। तो इसमें दोस्तों एक से अधिक उपसर्गों से दोस्तों बना शब्द है समालोचना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा सम धन आ धन लोचन धन आ, तो ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न है, व्यवहार का सही संधि विच्छेद है। और दोस्तों इसमें संधि कौन सी होगी, ये भी जबरदस्त प्रश्न है। अगर आ जाए कि व्यवहार में कौन सी संधि है तो बहुत से बच्चे वहां पर सही नहीं कर पाएंगे। तो इसका सही उत्तर दोस्तों पहले तो इसे देख लेते हैं, संधि विच्छेद कर लेते हैं। व्यवधन वहार कतई नहीं, व्यवधन हार नहीं, व्यवधन वधन हार तो सीधे सीधे नहीं होगा। इसका सही उत्तर होगा वी धन अवधन हार। दोस्तों ये हो जाएगा व्यवहार, ऑप्शन नंबर ए। अगर दोस्तों पूछी जाए कि इसमें संधि कौन सी होगी तब आप बताएंगे यण संधि। यण संधि, यण संधि दोस्तों स्वर संधि का ही एक भेद है, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, इसमें दोस्तों आपको बताना है कौन सा मिश्र वाक्य नहीं है। दोस्तों इस बार यहां से प्रश्न जरूर से पूछ सकता है आयोग, मिश्र वाक्य नहीं है, कौन सा दोस्तों मिश्र वाक्य नहीं है ये यहां पर आपको बताना। यह वही बच्चा है जिसे बैल ने मारा, जिसे आ गया। एक विज्ञान गोष्ठी हुई जिसमें अनेक वक्ता बोले, जिसमें अनेक वक्ता बोले। मैंने एक पुस्तक खरीदी जो नहीं है। दोस्तों ये तीनों के तीनों जो है मिश्र वाक्य हैं। वह परिश्रमी ही नहीं वरन ईमानदार भी। दोस्तों वरन आ गया है, अगर कहीं पर आपको और दिखाई दे किंतु परंतु वरन बल्कि, दोस्तों ये सब होते हैं हमारे कौन से संयुक्त वाक्य। बोले तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। बाकी दोस्तों जो तीनों जो है मिश्र वाक्य हैं और जो सी वाला है ये है संयुक्त वाक्य। अगला प्रश्न है, मुझे कल दो किलो लीची खरीदनी खरीदने हैं, कोई त्रुटि नहीं, त्रुटि पहचान। दोस्तों इसमें आपको त्रुटि बतानी है कि कहां पर दोस्तों किस भाग में किस ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर त्रुटि है। मुझे कल, मुझे कल, ठीक है कल को खरीदूंगा, दो किलो, मुझे कल दो किलो लीची खरीदने हैं। अब दोस्तों लीची जो है ना, लीची नगर कहा जाता है देहरादून को। अब लीची दोस्तों जो है ये स्त्रीलिंग शब्द है, स्त्रीलिंग है, तो यहाँ पर खरीदने हैं ये दोस्तों यहाँ पर नहीं होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए था मुझे दो किलो लीची खरीदनी है, लीची खरीदनी है, तो खरीदने नहीं आएगा, खरीदनी आएगा। ऑप्शन नंबर सी में दोस्तों यहाँ पर गलती है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कौन सा वाक्य शुद्ध है। बहुत से बच्चे दोस्तों इसमें गलती करेंगे पर आपको नहीं करना है। उसने अपनी कमाई का अधिकांश भाग, बिल्कुल गलत, वह अपनी कमाई का अधिकांश भाग, उसने अपनी कमाई का अधिकांश भाग। देखिए दोस्तों इन तीनों ऑप्शनों में अधिकांश भाग, अधिकांश, उसने अपनी कमाई का अधिकांश गवा दिया। तो दोस्तों अधिकांश यानी कि भाग कहने की जरूरत नहीं है, अधिकांश कह दिया तो उसमें इसका अर्थ यहाँ पर छिपा हुआ है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उसने अपनी कमाई का अधिकांश गवा दिया। लेकिन बहुत से लोग क्या करते हैं बोलने में कि अधिकांश भाग, अधिकांश कह दिया दोस्तों उसी का अर्थ हो जाएगा भाग भी यहाँ पर उसी में उसका अर्थ निकल जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न दोस्तों, इस बार आयोग ने वर्तनी से नहीं पूछा है, लेकिन दोस्तों वर्तनी से प्रश्न बन सकता है, सिलेबस में साफ साफ दिया हुआ है। वहां भी दोस्तों जब आपका चयन हो जाता है तो वर्तनी दोस्तों, क्योंकि बहुत कुछ आपको करना होता है, लिखना होता है, तो वर्तनी दोस्तों जरूर से आपकी काम आएगी। तो हिंदी शुद्ध वर्तनी का शब्द, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन, कवित्री, पूजनीय, तदोपरांत और अंत्याक्षरी। तो ध्यान से आपको ऑप्शन को देखना है। इन चारों दोस्तों केवल और केवल एक ही ऑप्शन जो है हमारा यहाँ पर सही है। तो पूजनीय दोस्तों बिल्कुल गलत है, बहुत से बच्चे इस तरह का पूजनीय सही करते हैं, लेकिन दोस्तों नहीं, पूजनीय किस तरह से होगा, इस तरह से होगा। तो पूजनीय दोस्तों किस तरह, इस तरह, इस तरह से होगा, देखिए यहाँ पर, तो ये पूजनीय होगा इस तरह से। कवि, कवि भी दोस्तों कर दिया और इत्री भी लगा दिया, बिल्कुल गलत है। तो दोस्तों ये किस तरह से होगा, ये होगा इस तरह से, कब इत्री, इस तरह से दोस्तों ये शुद्ध होता है। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, कवित्री कई बार आता है, पहले तक आता था, क्या पता अभी भी आए। तो दोस्तों ये भी गलत हो गया। तदोपरांत दोस्तों नहीं होता है, ये होता है तदुपरांत, तदु, तदुपरांत दोस्तों ये होता है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अंत्याक्षरी दोस्तों बिल्कुल सही लिखा है, फॉरेस्ट गार्ड में पूछा गया था अंत्याक्षरी, शुद्ध वर्तनी अंत्याक्षरी क्या होगी करके इस तरह से ऑप्शन बना था, तीन चार ऑप्शन बने थे, अंत्याक्षरी ही लिखा था, उनमें से आपको बताना था कि कौन सी अंत्याक्षरी दोस्तों जो ऑप्शन में होगा वो बिल्कुल शुद्ध लिखा होगा। तो किसी में दोस्तों यहाँ पर छरी लिख दिया जाएगा, किसी में बदलाव दोस्तों करेगा आयोग, तो यहाँ पर दोस्तों खैर अलग प्रश्न है। तो अंत्याक्षरी दोस्तों इस तरह से लिखेंगे ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। दोस्तों इसमें भी अशुद्ध, सॉरी इसमें दोस्तों अशुद्ध बताना आपको, शुद्ध नहीं। भास्कर, वांगमय, ज्योत्सना या सोचनी। अब वांगमय दोस्तों देखने में बिल्कुल सही लग रहा है, बिल्कुल सही है। ज्योत्सना दोस्तों तो और सौ दोनों जो है हमारे आधे रहेंगे, बिल्कुल सही है। अब भास्कर और सोचनी, बहुत से बच्चे क्या करेंगे इस तरह से करेंगे सोचनी, लेकिन दोस्तों नहीं, ये दोस्तों जो लिखा हुआ है यहाँ पर सोचनी है, ये बिल्कुल सही है। भास्कर दोस्तों यहाँ पर गलत है। अब भास्कर दोस्तों किस तरह से लिखा जाएगा, ये लिखा जाएगा इस तरह से। तो भास्कर दोस्तों इस तरह से लिखा जाएगा, बोले तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, अलंकार से दोस्तों इस बार प्रश्न नहीं बना है, हो सकता है अगली बार टपक जाए, एक नहीं दोस्तों दो दो अलंकार वहां पर टपक जाए, कोई भरोसा नहीं है। तो जहां उपमेय में उपमान की समानता की संभावना व्यक्त की जाती है वहां अलंकार होता है। कौन सा दोस्तों अलंकार होता है? जहां उपमेय में उपमान की संभावना व्यक्त की जाती है दोस्तों वहां होता है उत्प्रेक्षा अलंकार। बोले तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्दालंकार नहीं। दोस्तों इस तरह के प्रश्नों को हम कई बार देख चुके हैं, इस बार दोस्तों आपको इसमें बिल्कुल गलती नहीं करनी है। आप दोस्तों कोई भी एग्जाम दे दीजिए जहां हिंदी दोस्तों पूछी जाती है, इस तरह का दोस्तों प्रश्न जरूर से आता है, चाहे आप बीएड का एग्जाम दें या अन्य कोई एग्जाम दें, इस तरह का प्रश्न दोस्तों जरूर से आता है। तो शब्द अलंकार नहीं दोस्तों, शब्द अलंकार नहीं है तो क्या होगा फिर, अर्थालंकार होगा।
अनुप्रास, यमक, श्लेष, दोस्तों तीनों जो है शब्दालंकार हैं। रूपक दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, ये है हमारा अर्थालंकार। बोले तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? गीतावली, श्री कृष्ण गीतावली, रामचरितमानस या भक्तमाल। दोस्तों मैंने आपको हिंदी की दोस्तों मात्र छह क्लास दोस्तों देने को कहा था, लेकिन दोस्तों अभी सिर्फ पांच ही क्लास मैंने दी है और जिन्होंने भी वो क्लास देखी होगी पुलिस परीक्षा में दोस्तों बिल्कुल आपके प्रश्न सही हुए होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों बता रहा है तुलसीदास की रचना कौन सी, ये प्रश्न दोस्तों पूछा गया था। देखिए option number C Shri Krishna Gitavali किसकी रचना, दोस्तों ये प्रश्न पूछा गया था। सूरदास, तुलसीदास ऐसे ऑप्शन बने थे, तो दोस्तों ये पूछा गया था। रामचरितमानस दोस्तों किसकी है? तुलसीदास की है। गीतावली तुलसीदास की है। श्री कृष्ण गीतावली दोस्तों ये भी तुलसीदास की है। भक्तमाल दोस्तों ये तुलसीदास की नहीं है, भक्तमाल है नाभादास की। हालांकि दोस्तों नाभादास सिलेबस में नहीं है, लेकिन जो और अन्य एग्जाम की तैयारी करते हैं वहां जरूर से प्रश्न टपक सकता है। अगला प्रश्न दोस्तों इस तरह से भी प्रश्न आ सकता है कि एक दोस्तों पंक्ति दे दी, बत, बताइए कि किसकी है। अब दोस्तों केशवदास हमारे सिलेबस में नहीं है, एक ऑप्शन तो खैर आपने राहत ले ली कि एक ऑप्शन ये तो नहीं होगा। अब तीन ऑप्शन दोस्तों सूरदास सिलेबस में है, कबीर है और तुलसीदास, दोस्तों ये हमारे सभी सिलेबस में है। अब तो ये आपको बताना है कि ये पंक्ति दोस्तों किसकी है। दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आमा, मरम है आना। अब आपके मन में आएगा कि तुलसीदास ने राम के बारे में लिखा है रामचरितमानस, तो आप तुलसीदास टिक कर देंगे, लेकिन दोस्तों नहीं, इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी, दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना। दोस्तों ये हो जाएगा कबीरदास की दोस्तों पंक्ति। अगला प्रश्न है यहाँ पर दोस्तों पत्रकारिता से प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत नियुक्ति, छुट्टियों की स्वीकृति तथा पद वृद्धि आदि की सूचनाएं दी जाती हैं? क्या पत्र में दी जाती हैं, परिपत्र, परिपत्र दोस्तों सभी को भेजा जाता है, प्रेस विज्ञप्ति या फिर कार्यालय आदेश। तो दोस्तों ये होता है कार्यालय आदेश के दोस्तों अंतर्गत ये होता है। इसमें नियुक्ति हो गया, छुट्टियों की स्वीकृति, पद वृद्धि आदि सूचनाएं दोस्तों दी जाती है, ये होता है कार्यालय आदेश में। अगला प्रश्न दोस्तों इनमें आपको बताना है निम्नलिखित में से लोकोक्ति कौन सी है। दोस्तों जबरदस्त प्रश्न है, जरूरी नहीं दोस्तों ये प्रश्न आए, लेकिन इस तरह के प्रश्न दोस्तों अक्सर परीक्षा में पूछे जाते हैं कि कौन दोस्तों लोकोक्ति, इसमें देखिए यहाँ पर निम्नलिखित में से लोकोक्ति कौन सी है। अब चार ऑप्शन है आपके सामने, अब आपको सोचना है लोकोक्ति नहीं है दोस्तों क्या होगा, फिर मुहावरा होगा, जाहिर सी बात है कि लोकोक्ति नहीं है तो मुहावरा ही होगा। आसमान पर थूकना मुहावरा है, गुलर का फूल होना मुहावरा है, कोड में खाज होना, क्या बात दोस्तों ये भी मुहावरा है। ये हो जाएगा उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ये हो जाएगा दोस्तों, ये है लोकोक्ति, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, अब यहाँ से भी दोस्तों प्रश्न नहीं पूछा गया था, एक वाक्यांश के लिए एक शब्द, यहाँ से दोस्तों पुलिस परीक्षा में प्रश्न नहीं आया था, लेकिन यहाँ बन सकता है। वह राजकीय धन, दोस्तों ये लोअर पीसीएस में प्रश्न पूछा गया था, वह राजकीय धन जो किसानों को सहायतार्थ दिया जाता है उसके लिए दोस्तों उचित शब्द यहाँ पर आपको बताना है, ऋण होगा, अनुबंध होगा, अनुग्रह होगा या तकावी होगा। देखिए दोस्तों जबरदस्त प्रश्न है और जबरदस्त ऑप्शन इसके हैं। तो वह राजकीय धन जो किसानों को सहायतार्थ दिया जाता है दोस्तों उसे कहते हैं तकावी, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर विलोम से भी दोस्तों प्रश्न नहीं बनाता, लेकिन अब बन सकता है। विलोम दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कौन सा त्रुटिपूर्ण है। तो चार विलोम दोस्तों आपको यहाँ पर अभी के अभी याद होने वाले हैं। समास का दोस्तों संधि होता है क्या? कतई नहीं। बहुत से बच्चे क्या करते हैं, समास का विलोम क्या लगा देते हैं, वहां पर होता है संधि, ऑप्शन में संधि टिक करते हैं, लेकिन आपको नहीं करना है। समास का विलोम दोस्तों व्यास होता है, बिल्कुल सही है। क्षर अक्षर, क्षर अक्षर ये भी सही है। स्वल्पायु चिरायु दोस्तों ये भी सही है। आहार का दोस्तों बिहार नहीं होगा, आहार का दोस्तों होगा निराहार, आहार का दोस्तों होगा क्या? निराहार होगा। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है तुरंग का पर्यायवाची शब्द चुनिए। दोस्तों तुरंग कई बार दोस्तों हम देख चुके हैं, वाजी, कुरंग, शार्दुल या सस। तो तुरंग का दोस्तों पर्यायवाची आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। आगे बढ़ते हैं। उसने नहाकर भोजन किया, इस वाक्य में नहाकर निम्नांकित में से किस क्रिया का उदाहरण? दोस्तों यहां से प्रश्न जरूर से बनता है, पूर्वकालिक क्रिया, द्विकर्मक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, संयुक्त क्रिया। जरूरी नहीं दोस्तों ये प्रश्न आए इसी तरह से आए, लेकिन इनसे दोस्तों प्रश्न बनने की पूरी पूरी संभावना रहती है पूर्वकालिक क्रिया से खास तौर से। तो यहां पर दोस्तों इसका सही उत्तर होगा उसने नहाकर भोजन किया। तो दोस्तों इसमें पूर्वकालिक क्रिया, अब इसको आपको पहचानना कैसे है, इसमें दोस्तों ऐसा होता है जब कर्ता एक क्रिया को पूरी करके, यानी कि एक क्रिया दोस्तों उसने एक काम दोस्तों उसने एक क्रिया को दोस्तों उसने पूर्ण कर लिया और तत्काल दोस्तों दूसरी क्रिया करता। जैसे देखिए उसने क्या किया, नहाकर भोजन किया, पहले उसने नहाया तब जाके जो भोजन किया ना, उसने नहाकर भोजन किया, तो दोस्तों ये हो जाएगा पूर्वकालिक क्रिया। जैसे मैं आपसे कहूं कि शेखर चाय पीकर बैठ गया, देखिए शेखर चाय पीकर बैठ गया। अब दोस्तों जब चाय पी तब जाके ना बैठा, तब जाके बैठा, तो जब चाय पी तब जाके बैठा, तो इसमें दोस्तों पूर्वकालिक क्रिया है, उसने नहाकर भोजन किया, पहले नहाया तब जाके भोजन किया, दोस्तों ये हो जाएगा पूर्वकालिक क्रिया, ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न, बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। बिल्कुल दोस्तों पढ़ते रहिए, जितना समय है जितना आप पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।